हलो गाइस वेलकम टू हैकर सोसाइटी तो आज की वीडियो में आपको कुछ मेल सर्विसेज बताऊंगा जो की आपकी हेल्प करेंगे एनॉनिमस रहने में और आपकी प्राइवेसी मेंटेन करना है आपको तो पता है यह इमेल बहुत जरुरी चीज़े कन्वरजेशन के क्योंकि जो गूगल है वो आपके आई-पी लॉक्स रखता है मतलब आपने जब भी भी गूगल अकाउंट से लॉगिन करते हैं तो वो किस सिस्टम से हुआ है कौँसा ब्राउजर है वो सब चीजे वो लॉग्स जो है वो अपने पास रखता है तो यहां पर आपकी प्राइवसी देते हैं और किसी प्रकार का कोई लॉक्स नहीं रखते जो कि बहुत सई चीज है तो इसी बारे में आज का वीडियो है इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना बहुत सारी चीजे आपको बतानी है और यह जो हमारी डार्क वेब डीप वेब की जो सीरी कर दीजिए थोड़ा वीडियो बनाने में भी मज़ा आता है तो चलिए सिधा मुद्धे पर आते हैं वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने तौर ब्राजर इंस्टॉल नहीं किया हुआ है तो वो इसकी लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूँगा जो ज़रूरी चीज़े हैं इस वीडियो के लिए वो सभी चीज़े आपको आई बटन में मिल जाएगी तो चलिए सिधा वीडियो की तरफ तो आप क्या कर लिजे अपना टौर ब्राजर ओपन कर लिजे और मैं आपको इनकी यह जो साइट से इन सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा या फिर आप यहां पे जो एड्रेस आपको दिख रहा है या आप डिरेक्ट पुट करोगे अपने एड्रेस बार में तो भी कोई दिक्कत नहीं है सबसे पहले मैं आपको जिस साइट के बारे में बताना चाहता है जो है गुरीला मेड इसको देखके आपको स तो जगर सिर्फ एक बार ही जाना होता है तो वहां पे आप इस इमेल एड्रेस का यूज़ कर सकते हैं यह एक बहुत अच्छी चीज है बहले आपको यह काम की ना लगे इसके फायदे में बताता हूँ पहली चीज तो यह है कि आप यहां पे अपना जो इमेल एड्रेस है वो आप खुद के मुताबिक रह सकते हैं, भली यह temporary हो, लेकिन यह एक बहुत ही चीज है, अगर आप clear web पे जाओगे, वहाँ पे भी एक service है, टेम्प मेल बोलके, वहाँ पे आपको ऐसा कुछ option देखने को नहीं मिलता है, रियली एक बहुत बढ़िया चीज है, यहाँ पे आप कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे मैं आभी the rock यह डालता हूं, तो कोई दिक्कत नहीं आने वाले इससे, और इसके साथ इसके साइड में आप इन में से कोई साभी domain चूज कर सकते हैं, जैसा आप चाहें वैसा, यह, और एक और चीज आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है, कि आप जबी भी आगे वाले बंदे को email address दोगे, तब आपको यह जो नीचे scrambled address दिख रहा है, वो देना है, तो इसका तो यूज आपको पता चल गया है, और इसके बाद जो है, यह proton mail, इसके बारे में आपने बहुत ही सु चीज यह open source है, open source का मतलब कि आप इसके जो भी encryption का code है, वो खुद जाके analyze कर सकते हैं, अगर आपको coding की अच्छी knowledge है तो, और इसको sign up करते समय आपको किसी भी प्रकार की personal details मांगी नहीं जाती है, नहीं कोई आपके locks वगेरा रखे जाते हैं, और एक और बात, इसके जो server स स्विजर लेंड में है, स्विजर लेंड तो पता ही आपको, किसके लिए famous है, वो banks के लिए, Swiss bank, अगर मैं यहां से इस tab में जाता हूं, security के, तो यहां पर आपको दिखने को मिल जाएगा, end-to-end encryption है, जो कि WhatsApp में भी use होता है, end-to-end encryption, कोई भी middleman इसको नहीं पढ़ सकता, प public key, private key, यह वाली चीज़ है, मैं इनके बारे में और detail में बताऊंगा, आने वाली वीडियो में, आप यहां पर पढ़ सकते हैं, और अगर आपको आपको अपन करवाना है, तो यहां से sign up, क्लिक कर देना है, और यहां पर आपको इनके premium version भी दिखने को मिल जाएगे, जो कि अच्छी facilities प्रोइड करते हैं, अगर आप free के version को भी यूज़ करते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली, तो बढ़ता हूँ मैं next service की तरफ, जो कि है secure email.org, यह एक बहुत सही चीज़ है, क्योंकि आप यहां पर ही पढ़ सकते हैं, यह जो लिखा हुआ यहां से यहां त entity है, उसको भी protect करता है, और यहां पर आप देख सकते हैं, we do not log your IP address, all emails and SMS are encrypted, we can't report anything to foreign governments, this includes the US and European Union governments, तो यहां पर आप देख सकते हैं, कि किसी प्रकार को को कोई भी report नहीं करते हैं, किसी भी government को कि आप क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हैं, इस site से आप सिर्फ email address ही नहीं, बल्कि आप SMS भी send कर सकते हैं, you can spoof the SMS sender number and many more, यह एक site है, जिसको आपने एक पर visit करना ज़रूर चाहिए, अगर आपको anonymous रहना है तो बढ़ता है, next site की तरफ, जो कि Torbox, इसकी भी same features है, और यहां पर आप देख सकते हैं, नीचे, PGP, इसका meaning क्या है, PGP का pretty good privacy, यह एक बहु आपको वही services देता है, जो यह दोनों देता है, बस difference ही है, कि सिर्फ यह deep web पे चलता है, अब वो जो दो है, deep web पे चलने के वज़े से इसका एक plus point क्या है, मतलब आपका जो भी connection है, वो Tor relay से होके गुजर रहा है, जिससे कि आपका जो real IP address है, वो इनके server को पता नहीं चल रह तो guys, आज के लिए बस इतने ही है, आने वाली वीडियो में आपको मैं dark markets के बारे में बताने वाला हूँ, आके चल की यह series और भी interesting होने वाली है, तो guys, अगर आप इस channel के नहीं है तो subscribe कर दो, और like करना बिल्कुल मत बूलना है, तो मिलते हैं next video में, thanks for watching.